तो चलिए इस वीडियो में बात करते हैं नेविगेशन बार की। तो नेविगेशन बार क्या होता है? तो एग्जाम्पल के रूप में ये जो ऊपर आपका ये जो लिखा हुआ है जिस तरीके से, और यहाँ पे हर एक जो जो भी वर्ड कीवर्ड लिखा हुआ है उसके ऊपर एक लिंक भी लगा हुआ है। तो इस टाइप की जो चीज़ें होती हैं उनको बोलते हैं नेविगेशन बार, क्योंकि ये आपको नेविगेट करता है, यानी एक जगह से दूसरी जगह आप जा सकते हैं जब आप इसके ऊपर क्लिक करते हैं। तो ये होता है नेविगेशन बार। जैसे एग्जाम्पल के रूप में ये जो है नेविगेशन bars हैं, जैसे ये होम वाला है, ठीक है, ये एक बार हुआ, ये न्यूज़ वाला दूसरा बार हुआ, कॉन्टैक्ट वाला तीसरा बार हुआ। तो ये नेविगेशन बार होता है। नेविगेशन इसलिए लगा हुआ है क्योंकि इनमें लिंक लगा होता है। जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे तो आप किसी दूसरी जगह पे पहुंच जाएंगे। तो ये होता है नेविगेशन बार। तो ये वर्टिकल टाइप का नेविगेशन बार है, ठीक है, जो आपको टॉप टू बॉटम दिखता है, और ये हॉरिजॉन्टल टाइप का नेविगेशन बार है जो आपको लेफ़्ट टू राइट हॉरिजॉन्टल दिखता है, या फिर ये वाला, ठीक। तो ये होते हैं नेविगेशन बार। तो असल में जो नेविगेशन बार होते हैं वो लिंक्स की लिस्ट होती है, यानी जो भी आप देखते हैं, जैसे ये सब लगा, ये सब क्या है, लिंक ही है, इन सब के पीछे लिंक लगा हुआ है। तो इसी की लिस्ट को हम लोग नेविगेशन बार बोल सकते हैं। मतलब लिस्ट ऑफ लिंक से ही आप नेविगेशन बार बनाते हैं। तो यहाँ पर यही एग्जांपल दिया हुआ है कि एक अनऑर्डर्ड लिस्ट आपने ली है और उसके अंदर लिस्ट आइटम लिए हैं, ठीक है। तो इसके अंदर आपने लिस्ट आइटम लिया, लिस्ट के अंदर आपने एंकर एलिमेंट का इस्तेमाल किया है ताकि उन लिस्ट में आप लिंक लगा सकें, ठीक है। तो इसको देख लेते हैं। तो कुछ इस तरीके का दिखता है। जैसे सबसे पहला वाला जो लिस्ट आइटम है, यहाँ पर एंकर एलिमेंट का इस्तेमाल हुआ है और इस पर क्या काम किया गया, होम पर लिंक लगाया गया है, ठीक है। तो यहाँ पर हाइपर रेफरेंस एट्रीब्यूट में आपको यहाँ पर इस होम का एड्रेस देना पड़ता है, वेब एड्रेस देना पड़ता है, ठीक है। तो यहाँ पर इसने होम लिखा है, तो होम इसलिए लिखा है क्योंकि इसी वेबसाइट के होम पेज पर इसे नेविगेट किया जा रहा है, यानी होम पर आप क्लिक करेंगे तो ये जो वेबसाइट है उसी के होम पेज पे आप नेविगेट हो जाएंगे। तो यहाँ पर आपको वेब एड्रेस देना होता है, ठीक है। तो इस हिसाब से ये लिंक काम करते हैं। तो ये आपका क्या है, एक नेविगेशन बार है। अब यहाँ पर देखिए, ये जो आपने लिंक्स बनाए हैं, यानी जो नेविगेशन बार आपके सामने दिख रहे हैं, तो इनके सामने देखिए क्या है कि आपका ये जो सिंबल दिख रहे हैं, तो ये सिंबल जो है अच्छा नहीं लगता है देखने में, तो इसको हम लोग हटा सकते हैं। तो हटाने के लिए हम लोग जो इस्तेमाल करते हैं वो होता है लिस्ट स्टाइल टाइप। तो यही भी दिया हुआ है लिस्ट स्टाइल टाइप, इसको जब हम लोग नन कर देंगे तो ये जो सिंबल हैं वो हट जाते हैं। जैसे इसी एग्जाम्पल को समझते हैं, इसमें ये चीज़ दी हुई है, तो इसने क्या काम किया, अभी थोड़ी देर के लिए इसको हटा देते हैं। तो देखिए इस टाइप में ये लिस्ट जो लिंक है, यानी कि जो नेविगेशनल bars हैं, इस तरीके से दिख रहे हैं आपको। पहला, दूसरा, तीसरा, ये बार्स जो दिख रहे हैं इस तरीके से हैं, जिनमें लिंक लगा हुआ है, ये अच्छे नहीं माने जाते हैं, ठीक। तो इनको ये जो सिंबल्स हैं, ये जो सर्किल जैसे डॉट वाले सिंबल है, इनको हटाने का तरीका क्या है, इसमें लिस्ट स्टाइल टाइप हम लोग नन कर देते हैं।
ठीक, और इसको भी हटा देते हैं। ठीक है, तो कुछ इस तरीके से आपको ये दिखता है। इसके साइड में जो जो सिंबल्स थे वो हट गए। अब यहीं पर आप चाहते हैं कि नहीं, इसके अलावा और भी ये जो है इसमें थोड़ा मॉडिफिकेशन होना चाहिए, ये जो है एकदम साइड एकदम लेफ़्ट में आ जाए, तो आपको इसकी मार्जिन और पैडिंग को ज़ीरो करना पड़ेगा, क्योंकि अभी मार्जिन पैडिंग ब्राउज़र इन पे सप्लाई कर रहा है। ठीक है, कुछ ना कुछ सप्लाई कर रहा है, इसीलिए ये आपको इस टाइप में दिख रहे हैं। लेकिन आपको क्या काम करना है, इसके मार्जिन पैडिंग को ज़ीरो करना है, तो हम लोग मार्जिन पैडिंग को ज़ीरो कर देते हैं। ठीक है, अब ये दोनों, ये जो चारों लिंक हैं ये एकदम लेफ़्ट में आके ऐड हो जाए। तो यहाँ पर इसका इफ़ेक्ट आपको दिखा मार्जिन और पैडिंग का। तो इसमें हो क्या रहा है, ये जो अनऑर्डर्ड लिस्ट वाला जो एच टी एम एल एलिमेंट है, इसकी मार्जिन और पैडिंग को ज़ीरो कर दिया गया है। तो इसके अंदर जितने भी लिस्ट आइटम्स हैं जिनके ज़रिए आपको यहाँ पर ये बनते हुए दिख रहे हैं, क्योंकि जिस कंटेनर में ये हैं उस कंटेनर की मार्जिन और पैडिंग को ज़ीरो कर दिया गया है। ठीक, यानी अनऑर्डर्ड लिस्ट जो कंटेनर है उसकी मार्जिन पैडिंग को ज़ीरो करने की वजह से ये सारे लिस्ट आइटम जो है जिनकी वजह से यहाँ पर ये नेविगेशन बार बन रहे हैं वो सब एकदम लेफ्ट में आ जाते हैं। तो इस तरीके से जो अनऑर्डर्ड लिस्ट आइटम है उसका मार्जिन पैडिंग क्या कर दिया गया है, ज़ीरो कर दिया गया है, इसलिए सारे जो आइटम है आपको एकदम लेफ्ट में आके दिख रहे हैं।